baba ki khari khoti चैनल से मैं अनिल सिंह लखनऊ से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ। मेरे साथ जुड़े हुए हैं babaramdass जी, मनाली से ही। मनाली से ही बाबा जी, कहीं और से?
जी जी, मनाली से, मनाली से।
मनाली से जी। तो आजकल देश में जो कुछ हो रहा है, मनाली जो है लगभग उसका एपिसेंटर या उसके आसपास ही है। हम अ, अ, बात कर रहे हैं, ये जो एक लावा सा फूट पड़ा है अवैध मस्जिदों के खिलाफ आंदोलनों का। शिमला से इसकी शुरुआत हुई। शिमला में एक अवैध मस्जिद के खिलाफ हिंदू सड़कों पर उतरे और हिंदुओं के दबाव के कारण प्रशासन को उसमें निर्णय लेना पड़ा कि ये मस्जिद जो है तो अवैध जो हिस्सा है उसका वो तोड़वाया जाएगा। और यहाँ ये बता देना अत्यंत आवश्यक है कि जो अवैध निर्माण हुआ था वो भाजपा के शासनकाल में हुआ था। तो शिमला से ये लहर चली और उसके बाद और एक आध छोटी मोटी जगह होते हुए मंडी और सोलन तक ये पहुँच गई है। तो बाबा जी से हम प्रश्न ये करेंगे सबसे पहले कि बाबा जी, ये जो अवैध मस्जिदों के निर्माण का जो सिलसिला ये दिखाई दे रहा है, क्या ये माना जाए कि ये हिमाचल प्रदेश में कुछ ज्यादा जोर पकड़े हुए है या कि ये पूरे देश में एक समान ही चल रहा है? पहला सवाल। और इसी के साथ जुड़ा हुआ दूसरा सवाल ये कि अचानक हिंदुओं में ही जो है, ये हिमाचल में ही हिंदुओं में इतनी एकता किस प्रकार से दिखाई पड़ रही है कि वहाँ पर प्रशासन को भी झुकने के लिए मजबूर होना पड़ रहा है और अभी देखना है कि आगे ये सिलसिला कहाँ तक जाता है। तो दोनों सवालों का बारी-बारी से आप जवाब दें। बाबा जी,
देखिए, पहली बात तो ये कि ये जो आरोप है कि ये म-, मस्जिद का जो अवैध हिस्सा था ये भाजपा शासन में बना, ये फैक्चुअली रॉन्ग है, ऐसी बात नहीं है।
माइक आपकी तरफ।
ये मस्जिदें 20, 25, 30 साल से वहाँ एग्जिस्टेंस में है और एक तरह से मैं ये मानता हूँ कि चाहे हिमाचल में चाहे भाजपा सरकार हो चाहे कांग्रेस की सरकार हो, दोनों ही सरकारों में इनको फ्री रन मिला है। चाहे जैसे खुला खाओ और एकदम कपड़ा उतार के सड़क पे नाचो, नंगा नाच हो रहा था और सरकारें और पूरा का पूरा समाज आँख बंद करके सोया हुआ था। अब बात यह है, सवाल फिर ये उठता है कि ये अचानक कैसे जाग गया? जो हिंदू समाज जिसको हम कहते हैं कि पिछले कम से कम 1400 साल से तो सोया हुआ दिख ही रहा है, वो अचानक जाग गया। तो ये आपको इसमें कुछ थोड़ा सा मुझे इसके पीछे कोई डिजाइन नजर आता है, सही बताऊं मैं आपको। शुरुआत हुई हिमाचल की संजौली मस्जिद से। मैंने अपने पिछले ही वीडियो में बताया है शुरुआत कैसे हुई कि एक स्थानीय नागरिक का एक सलून में, एक बार्बर शॉप में कुछ स्थानीय लड़कों से विवाद हो गया, कुछ हाथापाई हुई। लड़के जब स्थानीय लोग भी आ गए हिंदूज, तो ये सब भाग के एक मस्जिद, संजौली मस्जिद में छुप गए। ये लोग उसके पीछे पीछे मस्जिद में गए, विवाद बढ़ा, थोड़ी बहुत नारेबाजी हुई मस्जिद के बाहर, माहौल गरमाया तो पुलिस आ गई। पुलिस आ गई तो स्थानीय लोगों ने जो जिनका विवाद था हाथापाई की रिपोर्ट लिखा दी, रिपोर्ट लिखा दी, जांच हुई, गिरफ-, कुछ गिरफ्तारियां हुई। गिरफ्तारियां हुई तो उसमें पाया गया कि उस मस्जिद में जितने लोग थे उनमें ज्यादातर के जो आधार कार्ड थे वो सब पे एक जनवरी डेट ऑफ बर्थ थी। तो आधार कार्ड की जांच शुरू हुई तो पाया गया कि आधार कार्ड सब जो है वो एक पता नहीं किस तंत्र से जो है फर्जी बने पाए गए। सभी लोग मुरादाबाद से पाए गए, पश्चिम उत्तर प्रदेश से। तो मुरादाबाद के इतने सारे लोग अचानक हिमाचल में कहां से आ गए? जब इन सब की जांच चली तो एक धीरे धीरे इसने एक आंदोलन का रूप लिया। वहां तक बात सही थी। इसको आप एक वन ऑफ इंसिडेंट कह के और वो आप खारिज कर सकते हैं। संजौली में फिर बाकायदा आंदोलन हो गया, सारे हिंदू सड़क पर उतर के आ गए, लंबा चल गया। कांग्रेस के एक स्थानीय नेता जो कि मंत्री भी हैं, उन्होंने मामला विधानसभा में उठा दिया। अनिरुद्ध सिंह जी ने पहले बयान दिया, फिर बाद में पलट गए। पहले बोले कि सरकारी जमीन पे बनी है मस्जिद, अवैध है। उसके बाद बोले नहीं वक्फ बोर्ड में बनी है। उसके बाद बोले नहीं ये तो भाजपा ने बनवाई है, भाजपा ने पैसा दिया है। औ फिर मस्जिद कमेटी बोली खुद ही हम तोड़ लेंगे, आप लोग मत तोड़िए या वाह। सर अभी ये सब चल ही रहा था और ये इसको शुरू हुए कम से कम दस दिन हो चुके थे इस पूरे विवाद को, और विवाद गरमा रहा था। तब तक पता लगा मंडी में भी इस तरह की एक अवैध मस्जिद निकल आई अचानक से, या मंडी के लोग भी जाग गए। अरे भैया दो दिन मंडी में बवाल हुआ कायदे से खूब बमचक, तब तक मंडी के बगल में साठ किलोमीटर दूर पे कुल्लू है, वहां एक तो मस्जिद निकल आई। अभी वहां बमचक मचाई था दो दिन तीन दिन, तब तक उसके बगल में थोड़ा मंडी से थोड़ा और आगे चले जाइए तो घुमारवीं एक जगह है, बिलासपुर जिले में पड़ता है। घुमारवीं में एक तो अवैध मस्जिद निकल आई।
ए भैया, अभी घुमारवीं वाला चल रहा था, उससे दो दिन पहले पता लगा कि शिमला से 35 किलोमीटर दूर सुन्नी एक जगह है, सुन्नी, वहां एक ठो अवैध मस्जिद निकल आई, वहां भी सारा हिंदू बवाल मचाए है, बमचक मचाए है, पूरा हिंदू एकता जिंदाबाद हो रही है, पूरा बाजार बंद है, सारा व्यापार मंडल, हाई मंडल, जितने मंडल थे सब मंडल कमंडल सब सड़क पे। आज की रिपोर्ट सुन लीजिए। चंडीगढ़ से जब आप शिमला की तरफ जाते हैं तो रास्ते में बहुत ठीक ठाक सा अब तो बड़ा शहर बन गया है, पुराने जमाने में तो छोटा सा कस्बा हुआ करता जब हम लोग वहां रहा करते थे। सोलन इंडस्ट्रियल टाउन भी बन गया है। आज की रिपोर्ट है, आज की, कि सोलन में सभी हिंदू संगठन सड़क पे हैं और सोलन के व्यापार मंडल ने ऐसा बंद किया है जो लोग बताते हैं कि आज तक सोलन में कभी ऐसा बंद नहीं हुआ। तो सर आपकी जो बात है ना कि भैया ये अचानक हिंदू एकता, वो भी हिमाचल में, हिमाचल जो कि बिल्कुल भी ना तो यहां कास्टिस्ट पॉलिटिक्स है, ना यहां किसी किस्म की कम्युनल पॉलिटिक्स मैंने आज तक नहीं देखी। तो आखिर क्या कारण है कि हिमाचल में मुसलमानों को लेके, उनकी अवैध मस्जिदों को लेके, अच्छा एक ही बात बोली जा रही है हर आंदोलन में कि ये डेमोग्राफिक चेंज है, ये डेमोग्राफी बदली जा रही है, एक षड्यंत्र पूर्वक रोहिंग्या और बांग्लादेशियों को हिमाचल में बसाया जा रहा है। अच्छा, सबकी एक ही कंप्लेंट है, सबकी ये कंप्लेंट है कि आते हैं सब, पता नहीं कहां से एक ग्रुप आता है, बहुत महंगे ऊंचे दामों पर। अच्छा, ये डिजाइन पिछले पांच सात साल से पंजाब में चल रहा था, अब ये हिमाचल में भी आया, हरियाणा में भी था कि अचानक शहर की एक प्रोमिनेंट दुकान को अनाप शनाप पकड़ी और अनाप शनाप किराया, जिस दुकान का किराया पांच हजार है उसका पचास हजार किराया देखिए कुछ लोग ले लेते हैं। अच्छा, उसका मालिक भी वो गाड़ी वाले मौलाना साहब, उनका सारा स्टाफ, अच्छा, हर स्टाफ में स्मार्ट स्मार्ट सुंदर सुंदर लड़के शाम को वो पल्सर मोटरसाइकिल निकाल के तेल फुलेल लगा के बाजार में निकलते हैं, लड़कियों से दोस्ती करते हैं। हर शहर की यही स्टोरी है।
ये सब तो पिछले पांच, सात, आठ साल से चल ही रहा था, पूरे देश में चल रहा है। तो सवाल ये है कि ये अचानक हिमाचल जो ये एक के बाद एक रोज नए शहर में आंदोलन, हर शहर में मस्जिद, हर मस्जिद के सामने आंदोलन, व्हाट इज दिस? आपने जो सवाल पूछा ना, क्या इसके पीछे कोई डिजाइन है? यस, मुझे इसके पीछे एक डिजाइन नजर आ रहा है। आप, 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 आप अगली बातचीत थोड़ा सा आप टिप्पणी कीजिए, उसके बाद मैं बताता हूं। आपके मन में जरूर कुछ सवाल आ गए होंगे।
देखिए, आंदोलनों के पीछे जो डिजाइन है उसकी चर्चा करने से पहले हमको उस डिजाइन की बात करनी चाहिए जिसके अंतर्गत ये हिमाचल जैसे राज्य में इस प्रकार के अवैध अप्रवासियों के क्लस्टर जो है वो बस रहे हैं। ये हिमाचल में ही नहीं, उत्तराखंड में भी हो रहा है। उत्तराखंड को भी जो लोग नज़दीक से देख रहे हैं उनका ये कहना है कि वहां पर भी डेमोग्राफी चेंज हो चुकी है। हरिद्वार जैसे शहर में मुसलमानों की आबादी लगभग 35 प्रतिशत हो चुकी है। तो ये जो बाय डिजाइन जो मुसलमान हिमाचल और उत्तराखंड जैसे राज्यों में जा रहे हैं, वहां पर अपनी संख्या और विजिबिलिटी, संख्या के साथ में विजिबिलिटी बढ़ा रहे हैं, इसके पीछे एक बहुत बड़ा डिजाइन है। और विद्वान लोगों का ये कहना है कि हिमालय जो है वो हम हिंदुओं की आस्था का एक बहुत बड़ा केंद्र है। गंगा का उद्गम स्थल हिमालय में है और हिमालय के बारे में बताया जाता है कि और ऊपर के जो पहाड़ हैं, एवरेस्ट के आसपास के उस हाइट के पहाड़, उस रेंज में जो है बहुत से ऋषि मुनि अभी भी जो है तपस्या में लीन है, वो तपस्या कर रहे हैं देश को बचाने के लिए। वहां से ऊर्जा जो है उसका प्रवाह होता है नीचे की तरफ। तो इस चीज को महसूस करते हुए हिमालय क्षेत्र को कैप्चर करने का जो है इस्लामी ताकतों का एक प्लान है और इस प्लान के तहत उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश जैसे राज्यों में जो है वो जाकर के बहुत बड़ी मात्रा में बस रहे हैं, वहां पर जो है वो प्रॉपर्टी वगैरह एक्वायर कर रहे हैं। हिमाचल में तो ऐसे सीधे सीधे जमीन खरीदना जो है वो मुमकिन नहीं है वहां के स्थानीय कानूनों की वजह से, तो वहां पर वो किराए पर लेने का रास्ता उन्होंने निकाला है। किसी दुकान को, किसी होटल को किराए पर ले लिया और बाकी जो उनका कार्यक्रम है वो तो यथावत चलता ही रहता है। तो हिमालय के ऊपर कब्जा करने की उनकी जो एक रणनीति है, जो कि पूरे देश पर कब्जा करने की उनकी रणनीति का एक बड़ा महत्वपूर्ण अंग है, उसके तहत ये कार्यक्रम वहाँ पे चल रहा है। अब जहाँ वो रहेंगे, वहाँ मस्जिदें बनेंगे ही। मस्जिदें जो बनती है, उसमें से आधे से ज़्यादा ज़्यादा जो है अवैध होती हैं। जब भी कभी कोई बात होगी, कोई छानबीन होगी तो पता लग ही जाएगा कि जी ये अवैध है। तो एक तो ये हुआ उनका डिज़ाइन। दूसरा जो है, अब हम इस पर चर्चा करेंगे कि हिंदू जो अचानक जागृत हो गए हैं हिमाचल प्रदेश में, वो कैसे हुए हैं और इसके साथ इस प्रश्न की भी खोजबीन करनी होगी कि ऐसा तो है नहीं कि हिमाचल में जो उनका इन्फिल्ट्रेशन है या जो दखल है, वो अन्य राज्यों से ज़्यादा हो गया है, इसलिए हिंदू वहाँ पर जागृत हो गए हैं। बंगाल से भी बढ़ गया है वहाँ पर मुसलमानों का दैनिक जीवन में दखल, ये बात तो नहीं है। तो फिर इसके पीछे कुछ डिज़ाइन है जिसकी आप चर्चा कर रहे थे, आप अपनी बात कहें, फिर मैं आगे कहूँगा कुछ।
देखिए 1947 का जब विभाजन हुआ तो जो जनसंख्या का जो आदान प्रदान हुआ है या पलायन जो हुआ या माइग्रेशन जो हुआ 1947 जनित, पार्टीशन जनित, उसमें हरियाणा और पंजाब से तकरीबन सारी की सारी पॉपुलेशन जो है, मुस्लिम पॉपुलेशन पाकिस्तान माइग्रेट कर गई, क्योंकि सिखों का बहुत भयानक कत्लेआम हुआ था पाकिस्तान में। वो ट्रेन जो भर के आई थी वो सिखों की थी, सिखों और हिंदुओं की। तो उसकी प्रतिक्रिया में पंजाब में बहुत भयानक मारकाट हुई थी। तो पंजाब का जो पलायन था वो ऑलमोस्ट कम, कंप्लीट था। बड़ी भारी संख्या में मुसलमान जो है उस तरफ गए थे। हरियाणा तो हरियाणा और पंजाब पूरी तरह खाली हो गया था, सच्चाई है। पंजाब में सिर्फ मलेरकोटला और थोड़ा सा एक कादियाँ, गुरदासपुर में एक छोटा सा टाउन है जिसको कादियाँ बोलते हैं, वहीं से कादियानी मुसलमान हैं वहाँ के, और मलेरकोटला। मलेरकोटला इसलिए बच गया क्योंकि जब सरहिंद के नवाब ने छोटे साहबजादों का कत्ल किया था सरहिंद में, किले में, तो वहाँ पे ऐसा माना जाता है कि मलेरकोटला के नवाब ने गुरुजी की मदद की थी। तो सिखों के मन में मलेरकोटला के नवाब और मलेरकोटला के स्थानीय मुसलमानों के प्रति एक बड़ा सॉफ्ट कॉर्नर रहा। उसकी वजह से 1947 के माहौल में भी पंजाबियों ने, सिखों ने मलेरकोटला वालों को कहा कि नहीं, आप लोग एकदम सुरक्षित हैं, आप लोग को निश्चिंत, और वो थे भी निश्चिंत। इसलिए आज मलेरकोटला में लगभग डेढ़ लाख मुसलमान रहते हैं। इसी तरह हरियाणा में भी सिर्फ नूह मेवात एक छोटा सा पॉकेट है जहां मुसलमान है। तो हरियाणा और पंजाब में मुसलमान थे नहीं। पिछले 10 से 15 सालों में मुसलमानों ने एक डिजाइन के तहत यहां डेमोग्राफी चेंज करने की चोरी छिपे कोशिश की है। परंतु जब से आम आदमी पार्टी की सरकार आई है पंजाब में, पहली बार ऐसा हुआ है। मैं आपको अभी रिसेंट एक बता रहा हूं, मैं आपको आपकी पर्सनल उसके लिए एक वो क्यों वीडियो हम यहाँ पे मैं जानबूझ के दिखाता नहीं हूँ, कब कॉपीराइट स्ट्राइक आ, आ जाए कोई पता नहीं, मेरे वैसे भी दुश्मन बहुत ज्यादा है। तो अभी सर भटिंडा में ईद मिलादुन नबी, प्रॉफिट का जो बर्थडे होता है, पहली बार भटिंडा के लोगों ने देखा कि ईद मिलादुन नबी पे एक बहुत बड़ा जलूस भटिंडा शहर में निकाला गया। And that was the first incident. और लोग ऐसा बताते हैं कि ये आम आदमी पार्टी की शह पे निकाला गया। आज तक इससे पहले हमने कभी नहीं देखा। तो आपने कहा ना वो सिर्फ है नहीं, अब वो अपनी प्रेजेंस शो करने लगे। तो सर ये जो प्रेजेंस शो करने का जो उनका जो डिजाइन था, हिमाचल में भी इन्होंने उग्र तरीके से, उग्र तरीके से हर फ्राइडे को अपनी इन्हीं मस्जिदों के में इर्द गिर्द प्रेजेंस शो करनी शुरू कर दी थी। और इनका जो सबसे बड़ा तरीका होता है कि जब ये भीड़ जब इनकी एक जगह इकट्ठी हो जाती है तो इनके लड़के थोड़ी दादागिरी, गुंडागर्दी और बाइक्स पे स्टंट करना। सबसे पहला काम ये क्या करते हैं, बाइक्स पे स्टंट करते हैं पहला, और नंबर दो ये आती जाती लड़कियों औरतों को छेड़ना शुरू करते हैं, और वो जो लव जिहाद वाला एंगल है। अच्छा, इस कम्युनिटी की एक और सबसे बड़ी खासियत यह है कि पढ़ना लिखना तो इन्होंने होता नहीं है, मदरसे गए, दो चार गए, अरबी की अलिफ बेपेते सीख लिया, उसके बाद आठ साल की उम्र में इनके बाप को पता होता, वैसे भी चौदह तो होते हैं, तो इनको बाप बोला कि अरे कुछ नहीं, बस काम पे लगाओ। तो कहीं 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 पंचर साटने, कहीं मिस्त्री आना, कहीं कोई टेक्निकल कामों में इनके आठ साल के बच्चे लग जाते हैं। अब आपको तो मालूम है कि आजकल टेक्निकल कामों में आम ट्रेडिशनल नौकरियों से बहुत ज्यादा पैसा, जिसके पास हाथ का हुनर है वो शाम तक हजार, दो हजार, पांच हजार कमा लेगा।
अब 18 साल का लौंडा है, हजार पांच सौ, दो हजार, चार हजार रुपया रोज कमा रहा है, तो वो बाइक खरीद लेता है शाम को फर्स्ट क्लास स्मार्टली ड्रेसअप होके। हिंदू का लड़का दस रुपए के लिए तरसता है, बाप से मांगेगा। हिंदू का 18 साल का लड़का दस रुपए बाप से मांगता है, मुसलमान का 18 साल का लड़का हजार रुपए रोज खुद कमा रहा है, तो लड़की वो पटाएगा ना। तो सर ये जी
मुझे ये कहना है बाबा जी कि मोटरसाइकिल खैर लड़का भी खरीदता है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन ये एक ऑर्गेनाइज्ड रैकेट है एक तरीके का कि अगर उसको मान लीजिए कि मोटरसाइकिल खरीदनी है, कुछ पैसा उसका कम पड़ रहा है, तो उनका एक सिस्टम काम करता है जो उसको वो पैसा दे देते हैं सर कि भाई ठीक है, तू ये पैसा ले, खरीद ले मोटरसाइकिल, घुमा लड़कियों को और जिहाद में कंट्रीब्यूट कर।
जी।
अगर कोई अपने इंडिविजुअल एफर्ट से, बिल्कुल बिल्कुल,
रेट चार्ट है सर, रेट चार्ट है बकायदा, रेट चार्ट, रेट कार्ड बना है।
अगर कोई अपने इंडिविजुअल एफर्ट से किसी लड़की को पटा लेता है तो इसमें कोई गलत बात नहीं है, लेकिन जब ये ऑर्गेनाइज्ड तरीके से होने लगता है, जब कहीं से मॉनिटरिंग होने लगती है इसकी कि भाई तुमको ये उसको पटाने का काम दिया गया था, तुम कहाँ तक पहुंचे, बहुत पैसा खर्च कर चुके हो, जल्दी करो, जब इस टाइप की चीज होने लगती है तब ये खतरनाक हो जाती है। दूसरी बात मैं इसको कहना चाहता था, मैं भी इसको पूरे घटनाक्रम को आम आदमी पार्टी की ग्रोथ और आम आदमी पार्टी की कार्यशैली से जोड़ करके देख रहा हूं कि आम आदमी पार्टी देखिए उन्हीं स्टेट्स में वो अपना विस्तार कर रही है, करने की कोशिश कर रही है जो छोटी स्टेट है अपेक्षाकृत। जैसे गोवा है, गोवा में उन्होंने सबसे पहले हाथ मारा, उनको लगा कि यहाँ पर जनसंख्या अभी बहुत कम है, उतनी ज्यादा मेहनत इनको नहीं, उतने ज्यादा लोगों को कन्विंस नहीं करना पड़ेगा, तो वहां ये घुस गए सबसे पहले। और जो छोटी स्टेट्स हैं, उत्तराखंड, हिमाचल, इस टाइप की स्टेट्स में जो है ये सबसे पहले हाथ मारते हैं। और इन्हीं स्टेट्स में हम देख रहे हैं कि ये बवाल दिखाई पड़ रहा है। तो निश्चित रूप से इसके तार कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी और उनके तार जिन लोगों से जुड़े हुए हैं उनसे जुड़ते हैं पूरे घटनाक्रम के तार। जी, अब आप आगे कहें।
अब आता हूं कि वाई दिस हिंदू रिसर्जेंस। अच्छा, रोज एक नए शहर में क्यों हो रहा है? तो सर मुझे ऐसा लगता है कि वो जो डीप स्टेट का जो कॉन्स्पिरेसी थी ना, डीप स्टेट की कॉन्स्पिरेसी है, जो हिंदू इकोसिस्टम है, हिंदू इकोसिस्टम ये संयोग नहीं है, मुझे ऐसा लग रहा है। अगर ये सिर्फ संजौली तक होकर रुक जाता तब मैं भी इसे संयोग मान लेता, सर ये संयोग नहीं, क्योंकि हिंदू एक इतना बड़ा अजगर है, कुंभकर्ण की नींद तो कुछ नहीं है उसके आगे, उसकी नींद के आगे। तो आखिर ये संयोग नहीं है, ये एक प्रयोग है। और अच्छा, अभी अब तक जितने भी राज्य सिटीज में ये हुए हैं, अच्छा एक तो प्रदर्शन बड़े उग्र हुए हैं, जो नारे लगे वो एक ही किस्म के थे, एजेंडा भी एक ही था, मुद्दा शुरू किया गया अवैध, इलीगल, सरकारी जमीन पे बनी है, नक्शा पास नहीं है, भूमि अतिक्रमण करके बनाई गई है, तो वो लीगैलिटी हो गई, उस पर तो उस पर बुलडोजर चलना जायज हो जाता। वो बाबा ने एक रास्ता दिखाई दिया है कि इलीगल जमीन पे इलीगल तरीके से बनाई गई बिल्डिंग, उस पे आप बुलडोजर फेर दीजिए, सुप्रीम कोर्ट कुछ नहीं कर पाएगा, कोई सरकार कुछ नहीं कर पाएगी। तो और शहर दर शहर शुरू हो रहा है ये प्रयोग। मुझ अच्छा, कहीं भी आप चले जाइए, बीजेपी और आरएसएस का कोई नाम नहीं आ रहा। हिंदू महासभा, हिंदू संगठन, विश्व हिंदू परिषद, कोई स्थानीय हिंदू नेता, स्थानीय मंदिर के कार्यकर्ता, स्थानीय हिंदू लीडर्स सामने आ रहे हैं। बीजेपी बोलो ना ना कुछ नहीं, बीजेपी का कोई रोल नहीं, संघ का कोई रोल नहीं, संघ का कोई नेता नहीं, बीजेपी का और हम हम पाक साहब, ये तो हिंदू रिसर्जेंस है। तो सर बात यह है कि एक तो it has started in a Congress ruled state. मैं ये देख रहा हूं कि हरियाणा का चुनाव यदि भाजपा के अनुकूल नहीं आया तो इससे पहले कि हरियाणा और पंजाब मिलके दिल्ली को घेरने की कोशिश करें, मुझे यह आंदोलन अक्टूबर के फर्स्ट वीक में, नहीं तो सेकंड वीक में, हरियाणा और पंजाब के कुछ शहरों में होता हुआ दिख रहा है। और इन्होंने जो दिल्ली घेरने की रणनीति बनाई है किसान आंदोलन करके, जिसको कि तेजी मिलेगी, बल मिलेगा अगर कांग्रेस आ गई हरियाणा में, तो इसका ये काउंटर तैयार कर दिया है। और ऐसी अवैध मस्जिद हर शहर में है।
और डीप स्टेट ने, राहुल गांधी ने जो जातीय जनगणना कि गरीब आदमी के लिए जनरल बोगी बढ़ाओ, है ना, वंदे भारत क्यों चल रही है, ये जो नैरेटिव चल रहा है ना कि गरीब आदमी वाला, ये जो नैरेटिव चल रहा है जातीय जनगणना वाला, उस नैरेटिव को काउंटर करने के लिए ये राइट विंग का जवाबी कार्रवाई है, जिसका प्रयोग हिमाचल से शुरू कर दिया गया। जी,
इस प्रकार की कार्रवाइयों का तो मैं पूरी तरह से समर्थन करता हूँ बाबा जी, जिसमें किसी संगठन का दूर दूर तक कहीं से नाम नहीं आ रहा है, बहुत ही अच्छी बात है। अगर इस तरह के ऑपरेशन
ये भी नहीं, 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 नहीं। सुनिए, हिमाचल में कुछ आवाजें आई, भाजपा वाले क्या कर रहे हैं, भाजपा सोई हुई है, भाजपा सोई हुई है, संघ सोया हुआ है। इनफैक्ट संघ नहीं सोया हुआ, पर्दे के पीछे से यही लोग चला रहे हैं। नाम तो हिंदू महासभा का।
कहीं से तो आना ही चाहिए, कोई एक ऑर्गेनाइजेशन तो होना चाहिए ही जो इस तरह के आंदोलन को बैक करे, अदरवाइज अपने आप जो है ऑर्गेनिकली वो इस तरीके से नहीं फैल सकता है। कहीं ना कहीं से तो उसको मिल ही रहा है ट्रिगर। और अगर इस तरीके से आंदोलनों को ट्रिगर करने का काम बिना सामने आए हुए कर सकने की योग्यता आरएसएस या किसी भी संगठन में है तो फिर सैल्यूट है उस संगठन को। फिर इसका मतलब है कि संगठन जो है बिल्कुल सही लाइन पर है, तैयार है। और देखिए, सड़क पर उतरना जो है बहुत ही आवश्यक है। आपको अपनी बात मनवाने के लिए अगर आप सड़क पर नहीं उतरेंगे, घर में बैठे रह जाएँगे, तो सरकार जो है वो कानून बनाने के अलावा और क्या कर सकती है। सरकार ने कानून बनाया, कृषि कानून। आज भी विद्वान लोग हैं, डॉक्टर आनंद रंगनाथन जैसे, वो बहुत गालियाँ देते हैं सरकार को, ये वापस क्यों ले लिया। उनका कहना है कि अगर वो कानून जो है वो कार्य रूप में परिणत हो गए होते तो एक झटके में जीडीपी भारत की दो परसेंट बढ़ गई होती। वो दो परसेंट जीडीपी का हमको नुकसान हुआ ये कानून वापस ले लेने की वजह से। और ये कानून वापस को वापस सरकार को इसीलिए लेने पड़े क्योंकि जो लोग कानून की वापसी चाहते थे वो सड़क पर थे और जो वापसी नहीं चाहते थे वो घर में थे।
तो अब अगर लोग निकल रहे हैं सड़कों पर तो इसको एक शुभ लक्षण के तौर पर देखा जाना चाहिए। और इसके अलावा तो कोई दूसरा चारा नहीं है। हम उम्मीद करेंगे कि ये फिर, और उम्मीद क्या करेंगे तो स्वाभाविक है, क्योंकि अवैध मस्जिदें कोई ऐसा तो है नहीं कि केवल हिमाचल प्रदेश में, पंजाब में, हरियाणा में है, वो हर जगह है। वहां से जब एक लहर चलेगी तो सरकार भी फिर कोई ऐसा कदम उठाने के लिए मजबूर हो जाएगी कि भाई हर मस्जिद का जो है पहले तो हवाई सर्वेक्षण करो, देखो कहाँ मस्जिद है, उसके बाद उसके कागजात जरा निकालो, देखो उनको कितना बनाने की परमिशन थी, उन्होंने कितना बना लिया, वो तो हर जगह निकलेगा। तो ये तो बहुत ही अच्छी बात है जो कुछ भी हो रहा है। अब कुछ और अगर आप कंक्लूडिंग रिमार्क बाबा जी देना चाहें तो दे करके इस बहस को यहीं समाप्त करें।
नहीं, आप अनिल भाई, आपने समय दिया, बहुत बहुत धन्यवाद। आज के विषय को यही समाप्त करेंगे। अगले विषय पे दोबारा किसी नए टॉपिक से आपसे फिर से मुलाकात होगी, फिर से नई एक चर्चा होगी। आज के लिए इतना ही। Thank you very much sir. जय श्री राम।
जय सिया राम।
जय श्री राम।